Hello friends, this is Raj Yadav and welcome back to smart CG update. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं छात्रावास अधीक्षक भर्ती के बारे में। पूरी जानकारी हम लोग डिटेल से देखने वाले हैं कि छात्रावास अधीक्षक में क्या-क्या चीज़ें, वहाँ पर उसकी क्या योग्यताएं होती हैं और क्या-क्या कंडीशन वहाँ पर रखे जाते हैं। इस फॉर्म को फिल करने के लिए आपके पास क्या योग्यता होनी चाहिए और सारी जानकारी इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो मेरे पिछले वीडियोज़ में काफ़ी ज़्यादा कमेंट आए हुए थे छात्रावास अधीक्षक के बारे में कंप्लीट जानकारी जानने के लिए। तो ये वीडियो कंप्लीट जो है छात्रावास अधीक्षक की पूरी योग्यता और सारी चीज़ों पर डेडिकेट होगी। इस, इस वीडियो को अंत तक देखने पर आप ये समझ पाएंगे कि छात्रावास अधीक्षक के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए होती हैं और किस तरह से उसका एग्ज़ाम कंडक्ट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को लेटेस्ट जानकारी लेटेस्ट टाइम पर मिलती रहती है। बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो दोस्तों, जैसे कि आप ये जो है देख पा रहे होंगे, ये जो एडवर्टीजमेंट है वो 2016 का है, ठीक है। छात्रावास अधीक्षक यानी कि Hostel Warden 2016 का ये एडवर्टीजमेंट है और इसी के आधार पर, इसी के बेसिस पर मैं पूरी जानकारी आप लोग को देने वाला हूं। तो बने रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं छात्रावास अधीक्षक, ठीक है। छात्रावास अधीक्षक के लिए यहाँ पर पूरी जानकारी जो दी गई है, सबसे ऊपर लाइन में आप देख पा रहे होंगे कि छात्रावास अधीक्षक, अधीक्षक श्रेणी डी द वेतनमान, यहाँ पर देख पा रहे होंगे 5200 से लेकर 20200 प्लस ग्रेड वेतन 2400, यहाँ पर ग्रेड वेतन है। और उसके नीचे जो है शैक्षिक अर्हताएं दी गई हैं, ठीक है। शैक्षिक जो अर्हताएं दी गई हैं उसके हिसाब से आप यहाँ पर जितनी भी अर्हताएं दी गई हैं सारी चीज़ों को एक एक करके मैं बताता चलूँगा और एक एक को मैं समझाता भी चलूँगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा विज़न जो है, थोड़ा सा क्लियरिटी यहाँ पर नहीं है, तो एज it is यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको मैं स्लाइड के जरिए आप लोग को एक एक करके समझाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि इसकी जो syllabus की जानकारी है वो आपको मेरे जो है नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगी। syllabus के बारे में अगर आपको इसकी जानना है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आप इस वीडियो को एक दो दिन बाद देख रहे हैं तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में syllabus की लिंक मिल जाएगी, ठीक है। syllabus की जो वीडियो है उसकी लिंक मिल जाएगी। मैं इसके जस्ट बाद syllabus की वीडियो भी अपलोड कर दूंगा, तो हो सकता है syllabus की वीडियो भी आज ही अपलोड हो जाए। अगर आपको इसके क्वेश्चन पेपर देखने हैं तो PDF फॉर्म में क्वेश्चन पेपर अवेलेबल है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां पर से आप PDF के फॉर्म में क्वेश्चन पेपर भी डाउनलोड कर पाएंगे। बस उसके लिए थोड़ा सा मामूली सा चार्ज आपको देना पड़ेगा। अगर आप चाहें तो उस क्वेश्चन पेपर का PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं कि किस किस तरह से और कितने कितने और किस लेवल के क्वेश्चन वहाँ पर पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो है शैक्षिक अर्हताएं देखते हैं। तो हायर सेकेंडरी जो है शैक्षिक अर्हता के बारे में इसमें यह कहा गया है कि हायर सेकेंडरी 10+2 परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। कंप्यूटर प्रशिक्षण अभ्यर्थी को अधिमान्यता दी जाएगी। यहाँ पर जो कंप्यूटर प्रशिक्षण प्रशिक्षित जो अभ्यर्थी होंगे, यानी कि कंप्यूटर डिग्री डिप्लोमा की डिमांड यहाँ पर की गई है और हायर सेकेंडरी टेन, टेन प्लस टू यहाँ पर माना जो है मांगा गया है।
आगे बढ़ते हैं, नियम व शर्तें देख लेते हैं, क्या क्या नियम व शर्तें हैं। सबसे पहली चीज़ तो जानने वाली बात यह है कि उपरोक्त रिक्त पद छत्तीसगढ़ शासन आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास विभाग रायपुर द्वारा सृजित पदों के आधार पर है। तो आप देख सकते हैं किस विभाग द्वारा इसकी भर्ती की जाती है, जो है किस विभाग द्वारा सृजित पद किए जाते हैं। तो ये जो है छत्तीसगढ़ शासन आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास विभाग के द्वारा सृजित पदों के आधार पर जो है रिक्त पदों की संख्या घट बढ़ सकती है, ये सभी यहाँ पर दिए गए हैं। ठीक है, आगे जो दिया गया है वो ये है कि आवेदक छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए। तो यहाँ छत्तीसगढ़ के मूल निवासी कोई जो है आवेदन भरने की यहाँ पर पात्रता दी गई है। उसके अलावा यहाँ कहा गया है कि सभी श्रेणियों में राज्य शासन द्वारा निर्धारित आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा। व्यावसायिक परीक्षा मंडल द्वारा डेढ़ सौ अंकों का यानी कि 150 अंकों की लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। तो यहाँ पर सीधी सी बात यह दे दी गई है कि डेढ़ सौ एक सौ पचास अंकों की आपकी एग्जाम, रिटर्न एग्जाम लिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आगे दिया गया है कि कंप्यूटर प्रशिक्षित अभ्यर्थी को अधिमान्यता दिए जाने का आशय यह है कि प्रश्न पत्र में पूछे गए कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित 50 अंकों के प्रश्न में से 25 अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। कहने का यह मतलब है कि कंप्यूटर के जो है 50 अंकों के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, जिसमें से 25 अंक जो है प्राप्त करना आपको अनिवार्य होगा। अगर आप 25 नहीं पा पाते हैं, अगर आपने 24 ही पाया है तो आपकी कॉपी आगे चेक ही नहीं होगी और आपको रेस से बाहर कर दिया जाएगा। तो 25 या उससे अधिक पाना अनिवार्य होगा। ठीक है, उसके बाद ही बाकी के सब्जेक्ट या फिर बाकी के आपका कॉपी चेक होगा और उसके बाद आप रेस में बने रहेंगे। तो इस प्रकार से इसमें एक कंडीशन रखा गया है जो कि कुछ स्टूडेंट के लिए तो प्लस पॉइंट है, कुछ के लिए माइनस पॉइंट है। जिनके कंप्यूटर ज्ञान, कंप्यूटर अभी जो है वीक है उनका, तो उनके लिए थोड़ा सा ये माइनस पॉइंट हो जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ दिया गया है आयु से संबंधित आयु सीमा जो है दिनांक एक एक दो हज़ार सोलह, चूँकि ये 2016 का जो है नोटिफिकेशन था तो एक एक दो हज़ार सोलह को न्यूनतम वर्ष, न्यूनतम आयु जो है 21 वर्ष और अधिकतम आयु 40 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। आयु सीमा में छूट राज्य शासन के प्रचलित नियमों के अनुसार ही होगी। तो अधिकतम यहाँ आप देख सकते हैं वही है 40 वर्ष है, जैसे कि अभी जो है नियम में है, और 21 वर्ष इसमें न्यूनतम है। नेक्स्ट यहाँ दिया गया है कि चयनित उम्मीदवारों की नियुक्ति दो वर्ष की परिवीक्षा अवधि में की जाएगी। तो जो चयनित उम्मीदवार हैं तो उनकी जो है दो वर्ष की यहाँ परिवीक्षा अवधि की बात की गई है, जिसको अभी जो है ज़्यादातर तीन वर्षीय परिवीक्षा अवधि की बात की जाती है। तो अभी जो न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसमें ये देखने वाली बात होगी। तो ठीक है, तो जो है बम्पर भर्ती इस बार भी होने वाली है, तो आप लोग अभी से तैयारियों में जुट जाइए। अब दोस्तों अगर बात करें इसके syllabus की, तो syllabus का जो है अलग से वीडियो आपके लिए बना दिया जाएगा। तो syllabus अगर आपको चाहिए तो बने रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर अब आप एक दो दिन बाद इस वीडियो को देख रहे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको syllabus के वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा। syllabus बन चुका होगा, हो सके तो आज ही मैं syllabus का वीडियो यहाँ पर अपलोड कर दूंगा। और जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपको क्वेश्चन पेपर चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में PDF लिंक आपको मिल जाएगी। क्वेश्चन पेपर की PDF लिंक है, मामूली सा चार्ज आपको देना पड़ेगा और जो है आप क्वेश्चन पेपर भी आराम से वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए ठीक है, I hope ये पूरा वीडियो आपको समझ में आ गया होगा, पूरी अर्हताएं आपको समझ में आ गई होंगी। अगर अभी भी आपकी कोई डाउट अगर हो, रही हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप कमेंट जरूर कीजिएगा, आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।